दोस्तों, अगर आपको पेटीएम पर ओटीपी प्रॉब्लम आ रही है, आपको ओटीपी आपके नंबर पर नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर ओटीपी नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप अपने फोन में एक बार फ्लाइट मोड लगाइए और उसके बाद इसको हटा दीजिए, और जब नेटवर्क वापस आ जाए तो आप सिंपली रिट्राई करिए और देखिए आपको ओटीपी आने लगा कि नहीं। फिर भी अगर नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली पावर बटन दबाइए और एक बार अपने फोन को रीबूट या फिर रीस्टार्ट करिए। सिंपल सा सॉल्यूशन है। उसके बाद क्या है, आप देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी अगर नहीं सही होती है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे गूगल प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहां पर लिख करके सर्च करेंगे पेटीएम। ओके, ये सर्च किया हमने पेटीएम, और अगर इसका यहाँ पर अपडेट आया हुआ है तो आपको पेटीएम को अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको चेक करना है आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी नहीं सही होती है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद करेंगे यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल, और नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद क्लिक करेंगे ऐप्स पर। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है मैनेज ऐप्स पे, और यहां पर आपको सर्च करना है पेटीएम। ओके, पेटीएम सर्च करेंगे, दिखा देगा, इस पे क्लिक करिए। यहां पर इसका क्लियर कैशे करिए। ओके, क्लियर कैशे इसका कर दीजिए और उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। अगर फिर भी नहीं सही होती है तो यहां पे आप बैक करिए और यहां पे मैसेजेस लिख करके सर्च करिए। मैसेजेस पे क्लिक करिए, इसका क्लियर ऑल डाटा करिए और, और उसके बाद आप जाकर के देखिए आपको मैसेजेस, मैसेज आ रहा है ओटीपी या फिर नहीं। उसके बाद आप बैक कर लीजिए, अगर नहीं आ रहा है फिर भी तो इस पे क्लिक करिए, इसका क्लियर कैशे करिए, इसको फोर्स स्टॉप करिए, उसके बाद ट्राई करिए। फिर भी नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, यहीं पे पेटीएम ही आप सर्च कर लीजिए फिर से और यहाँ पे इसका क्लियर ऑल डाटा कर दीजिए। इससे आपका जो भी अकाउंट लॉगिन होगा वो लॉग आउट हो जाएगा, आपको नंबर डाल करके दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा। ओके, तो आप ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ओके कर दीजिए। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सही हो जानी चाहिए, आपको ओटीपी आने लगेगा। फिर भी नहीं आता है तो आप ये चेक कर लीजिए जिस नंबर पे ओटीपी आना है उस पर रिचार्ज है कि नहीं। अगर रिचार्ज ही नहीं होगा तो ओटीपी कैसे आएगा। ओके, तो उस पर रिचार्ज कर लीजिए, आपको ओटीपी आने लगेगा। अगर रिचार्ज है फिर भी नहीं आ रहा है तो आप थोड़ी देर बाद ट्राई करिएगा, हो सकता है कुछ टेक्निकल एरर टाइप से हो, इसीलिए आपको ओटीपी नहीं आ रहा है। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।